आपको सिलसिलेवार तरीके से दिखाएंगे और साथ ही हम आपको ये बता रहे हैं कि रीजन वाइज कितना रिप्रेजेंटेशन मिला है, साथ ही कास्ट वाइज भी किस कास्ट को कितना रिप्रेजेंटेशन दिया गया है। और क्यों हम आपसे बार बार कह रहे थे कि 2024 से के लिए एक टोन सेट करने की कोशिश है, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य ने Zee News से एक्सक्लूसिव बातचीत की और शंभुनाथ शुक्ला जी उन्होंने कहा मिशन 75 प्लस 2024 के लिए।
हाँ, 75 प्लस में तो अभी तो प्रधानमंत्री जी 75 प्लस के नहीं होंगे 2024 तक। तो 2000 जो अभी की कैबिनेट है उसमें 75 से एबव कोई नहीं है, सब नीचे ही वाले हैं। बल्कि कहना चाहिए यंगस्टर्स का चेहरा ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है, चाहे ब्रजेश पाठक हों या जितने भी मंत्री जो दिखाई पड़े हैं वो भी वो हैं जो 60 के आसपास के हैं, मतलब 50 और 60 के बीच में, कोई बहुत ज़्यादा उम्र दराज मंत्री नहीं है। तो ये दिखाई पड़ता है कि लोगों में काम करने की क्षमता है, तब तक उनको रखा जाएगा। पर
नहीं, वो 2024 के लिए 75 plus as in terms of seats की बात कर रहे हैं।
तो दो उसी में आ रहा हूँ, 2024 जब वो कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री की तरफ भी इशारा होता है। तो 2024 में प्रधानमंत्री 75 वाले नहीं पहुंचने वाले हैं, इसलिए यंगस्टर चेहरे 2024 के लिए भी लाएंगे, मुझे ही लग रहा है। जी
प्रदीप कौशल जी, 75 प्लस रियलिस्टिक गोल है।
अब भाजपा तिहत्तर तक जीत चुकी है, इसलिए मुझे ये तो नहीं लगता, ये व्यावहारिक नहीं है यह लक्ष्य। आ, लेकिन ये है, और जब कोई पार्टी का नेता आ, अपने कार्यकर्ता को कोई कॉल देता है, कोई आ, उसके सामने लक्ष्य रखता है, तो हमेशा लक्ष्य जो है वो थोड़ा कठिन वाला रखा जाता है ताकि उसके लिए पूरा प्रयास करे पूरी पार्टी जो है वो सामूहिक तौर पे सभी कार्यकर्ता प्रयास करें कि उस लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। जी।
तो एक और गोल, एक और चुनौती आप इसे कह सकते हैं कि सेट कर दी गई है बीजेपी वर्कर्स के लिए जब 75 प्लस की बात 2024 में की जा रही है। योगी 2.0 ये बड़ी कवरेज लगातार जारी है। अब से बस थोड़ी देर बाद, करीब 20 मिनट बाद योगी 2.0 कैबिनेट की पहली बैठक। इस बैठक में क्या कुछ बड़ी बातें निकल कर आती हैं, क्या इस मीटिंग का एजेंडा रहता है, हर अपडेट और तस्वीर Zee News लगातार आप तक पहुंचा रहा है। आप रहिए हमारे साथ।